आज हम बनाने जारे हैं पालक आलू इसके लिए लिए मैंने सडसो का तेल जो अच्छे से गरम हो चुका है इस तरह मैंने दो से तीन आलू काट दिये हैं और तेल में मैं फ्राइ कर लूँगी गैस किलो हमें हाई रखनी है आलू मेरे फ्राइ हो चुके है थोड़ा सा तेल लिकाल के उसमें मैं डालूँगी जीरा, लस्टन, सुखी लाल मिर्च और तेज पत्ता इसे भी अच्छे से भूज लूँगी अब मैं इसमें डालूँगी हींग दो प्याज हरी मिर्च काटके मैं इसे भी भूज लूँगी यह हमारा पालक है जो कि मैंने तोल डिया है इसे में डालूँगी सुखे मसाले, स्वाथ के अनुसार नमक हल्दी, धनिया पाउडर, लाल मिच पाउडर इने में थोड़ा सा भूज कर दो टमाटर डालूँगी और इसे भी में इसके साथ भूज लूँगी पालक को मैंने बारीक बारीक काट लिया और अच्छे से धो लिया है अब हम इसे अपना पालक भी डालेंगे और इसे कवर करकर एक से दो मिट पकाएंगे पालक हमारा पक चुका है ये देखे हमारी सबजी हलकी सी ग्रेवी है क्योंकि पालक थोड़ा सा पानी छोड़ता है और ये हमारी आलू पालक तयार